नमस्ते दोस्तों, TRS clips हिंदी में आपका स्वागत है। सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकॉन दबाइए एंड एंजॉय द क्लिप। मैं अक्सर ये सोचता हूँ कि मैं तीन चार साल पहले ऐसे Podcast शायद रिलीज़ भी नहीं कर सकता था, लोग समझते ही नहीं। Podcast की शुरुआत भी जब हुई 2019 में, मुझे बहुत बेसिक से शुरू करना पड़ा, मैनिफेस्टेशन, लॉ ऑफ अट्रैक्शन, ऐसी चीज़ों, चीज़ों से स्टार्ट करना पड़ा। अब जाके हाई लेवल के आघोर और ये सब वाले Podcast निकल रहे हैं। आ, इनमें बहुत ज़्यादा नॉलेज है, ये बहुत डेंसली नॉलेजेबल Podcast है। काफ़ी सारे लोग हंस रहे हैं कि आओ काला जादू की बातें हो रही हैं ये वो, पर एक्चुअली अगर आप उन Podcast को खोल के देखें तो बहुत ज़्यादा डेंस नॉलेज है। मैं खुद से ये पूछता हूँ कि ये क्यों हो रहा है हमारे थ्रू एज नाइन्टीज़ किड्स 2022 में आपकी भी जर्नी ऐसी क्यों बन चुकी है? हम एक नेशनल स्टेज पर एज मीडिया प्रोफेशनल्स क्यों इन चीज़ों के बारे में बात कर रहे हैं और ये चीज़ें एक्सेप्ट क्यों हो रही है? फॉर एग्जाम्पल, जब पहले हम स्पिरिचुअल Podcast रिलीज़ करते थे व्यूज़ नहीं मिलते थे, बट ओवर टाइम बहुत व्यूज़ अक्यूमुलेट हो जाते हैं उन Podcast पर। आज हर स्पिरिचुअल Podcast में more than a million views आते हैं, पर मेरे दिमाग में ये क्यों वाला सवाल बहुत ज़्यादा फ्लैश करता है। आप ये सोचते हो कि दुनिया कैसी स्थिति में है, कि दुनिया को क्यों इन चीज़ों की ज़रूरत है सडनली? क्या ये Kalyug का पीक है या क्या Kalyug ख़त्म हो रहा है?
Kalyug तो चार लाख बत्तीस हज़ार का है और अभी पाँच हज़ार कुछ वर्ष ही हुए हैं, जिसमें से प्रसंग आता है कि राजा परीक्षित ने जब Kalyug को पहली बार देखा था, तो ये पांडवों के वंश के हैं, लास्ट राजा, राजा परीक्षित। तो उन्होंने Kalyug से जब बात की थी तो उन्होंने कहा था कि तुम तो मुझे अच्छे नहीं लग रहे। तो उसमें दिखाया था कि वो एक बैल है, उसको बहुत मार रहे हैं, उसको धर्म का प्रतीक दिया गया था, एक गाय है उसको धरती का प्रतीक दिया गया था, और उसमें वो सब बता रहे कि एक बहुत क्रूअल व्यू उन्होंने देखा था। तो उन्होंने देखा था कि ये समय तो आना ही नहीं चाहिए, अगर एक ऐसा समय आने वाला है, इतनी क्रूअल्टी होने वाली है, तो मैं तुमको अब आज ही मार देता हूँ। तब उन्होंने बोला था कि मुझ में बहुत अवगुण है, पर एक बहुत अच्छा गुण है मेरे अंदर कि आ, इस ऐसे टाइम में भगवान को प्राप्त करना बहुत इजी होगा, जिसका नाम है Kalyug केवल नाम आधारा, सिर्फ नाम जप। इसलिए मेडिटेशन में मंत्रों का नाम आया, हरे कृष्णा महामंत्र का जाप, ये सिर्फ एक तो भगवान का नाम है, हरे कृष्णा हरे राम कृष्णा कृष्णा हरे हरे, सिर्फ भगवान का नाम है, कोई बहुत टफ चीज़ नहीं है। तो Kalyug का सबसे अच्छा चीज़ माना गया था कि आप सिर्फ नाम जप करेंगे और आपको बहुत रिजल्ट्स मिलेंगे। ये सबसे इजी युग है भगवान को पाने का। तो तब उन्होंने बोला था ठीक है, पर, अ, मेरा समय पाँच हज़ार वर्ष और रहेगा, तब पाँच हज़ार तक तुम नहीं आओगे।
तो उसने बोला था ठीक है, उसके बाद बोले अपना असर दिखाना। तो अभी पाँच हज़ार कुछ ही समय हुआ है, I exactly I don't know the year अभी, लेकिन
हम्म क्यों हाँ। क्यों क्योंकि महाभारत की डेटिंग रफली थ्री थाउज़ेंड बीसी की है। एज इन ये मैंने बहुत सारे Podcast के बाद ये इस कंक्लूजन तक पहुंचा हूँ।
हम्म एग्जैक्टली, हाँ, तो वो एग्जैक्टली एकदम नहीं, पर पाँच हज़ार वर्ष पूरे होके कुछ समय और हुआ है। तो इसीलिए जिनको लगता है कलयुग पीक पर है, तो नहीं, कलयुग अभी बहुत छोटा है, डॉट के जितना है। और कहा जाता है कि जस्ट इमेजिन कि जब ये एक यंग कलयुग बनेगा तब क्या होगा। तो इसीलिए अभी, लेकिन जो डॉट शुरू हो रहा है अब, तो वो जो दुख है, वो जो प्रॉब्लम्स है, वो जो टेंशन है, वो जो स्ट्रेस है, लोगों को बहुत आ रहे हैं, क्योंकि उनको जो भगवान और उनकी बातें सबसे सब लोग अलग हो चुके हैं। ये कलयुग का रूप है कि आप भगवान से दूर हो जाएंगे, लेकिन इट टेक्स टाइम वो एक्चुअल कलयुग आने में। तो इसीलिए उनको जब स्पिरिचुअलिटी से इन चीज़ों से आसानी हो रही है, एक ईजीनेस मिल रही है, एक कंफर्ट मिल रहा है, और वो लोग टफ सिचुएशंस को हैंडल कर पा रहे हैं। स्पिरिचुअलिटी का एक और रीज़न है कि आज ज़्यादा लोग करते हैं। ये मैंने, आई थिंक मैंने कहीं कथा करी थी, वो एक बहुत बड़ी कंपनी के सीईओ थे, उन्होंने मुझे बोला था कि हम अभी अपनी कंपनी में जो सेशंस करवाते हैं, हम उसमें अब ये लोगों तक पहुंचाने की कोशिश कर रहे हैं कि कर्म करो, फल की चिंता मत करो, कि निस्वार्थ कर्म करो। और जब हमने इन चीज़ को शुरू किया तब हमने देखा कि प्रोडक्टिविटी लेवल ज़्यादा बढ़ा है लोगों में। तो कई लोग अपने ही फ़ायदे के लिए स्पिरिचुअल प्रैक्टिसेस कर रहे हैं, सो दैट वो अपने करियर में इन चीज़ों में ज़्यादा गेन कर सके। तो दो तरीके, एक जो दुखी है वो स्पिरिचुअलिटी की ओर जा रहे हैं, एक जिनको लग रहा है उस वजह से मेरा काम और अच्छा हो रहा है और बहुत ईज में हो रहा है, मुझे तकलीफ नहीं हो रही है और मैं ज़्यादा प्रोडक्टिव हो रहा हूँ, क्रिएटिव हो रहा हूँ।
हम्म।
तो ये दो रीजन्स है कि लोग अभी स्पिरिचुअलिटी की तरफ बहुत ज़्यादा पढ़ रहे हैं। तो ये एक रीज़न, और सबसे ज़्यादा यूथ, क्योंकि सबसे ज़्यादा कंपटीशन आज यूथ में है, चाहे वो मार्क्स को लेकर है, करियर को लेकर है, डिफरेंट, uh, सेक्टर्स को लेकर है, कहाँ जाए कहाँ नहीं जाए, जनरेशन गैप को लेकर है, उस टेंशन को कैसे फिलअप करे, रिलेशनशिप को लेकर है। तो उनको एक इतने प्रॉब्लम्स में एक रास्ता दिखता है जो उनको खुश कर रहा है, उनको शांत कर रहा है, दैट इज़ स्पिरिचुअलिटी.
TRS clips hindi के इस क्लिप देखने के लिए थैंक यू दोस्तों, लव टू यू ऑल। नीचे हमने लिंक किया है इस पूरे के पूरे Podcast को, यानी पूरे एपिसोड को, उसके नीचे हमने लिंक किया है एक ऐसी प्लेलिस्ट को जिसे देखकर आपको बहुत मजा आएगा।